Hello guys, welcome here. जैसा कि लास्ट एपिसोड में देखा था हमने, चैन वुजिन उस आइलैंड में फंस जाता है। वो कहीं से भी जाता है लेकिन वो मॉन्यूमेंट के सामने आके खड़ा हो जाता है। वो सुबह से लेके बिल्कुल शाम होने वाली होती है, पूरे टाइम उसे ढूंढता ही रहता है लिन चैन को, लेकिन वो नहीं कर पाता और तभी वो आखिरी में हार मानकर उस मॉन्यूमेंट के सामने आके बैठ जाता है। हेलो गाइज, आपका बहुत बहुत दिल से शुक्रिया कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक किया है। गाइज प्लीज मेरा सपोर्ट करिए आप लोग, आपके सपोर्ट की मुझे बहुत जरूरत है। और जो लोग न्यू आए वीडियो देखने के लिए, आपसे दिल से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज सब्सक्राइब एंड लाइक जरूर करके जाइएगा। अब देखते हैं आगे। एपिसोड की शुरुआत में दिखाते हैं कि चैन वुजिन एकदम बेहाल हो जाता है और वो तभी कहता है नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है, मैं पहले से ही कल्टीवेशन को अचीव कर चुका हूँ, तो मुझे भूख कैसे लग सकती है। फिर ये कहने के बाद में अपने हाथों को देख रहा होता है और देखते हुए कहता है हालांकि यहाँ पे कोई भी तरीका नहीं है अपनी स्पिरिचुअल पावर का यूज करने का, लेकिन मेरे शरीर में मेरी कल्टीवेशन गायब नहीं हो सकती है। और फिर वहीं पे जमीन पे बैठ जाता है और बैठने के साथ सोचता है तो मेरे शरीर की भूख और ये सब दौड़ने की थकान, क्या ये सब नकली है। और फिर जमीन की जांच करने लगता है कि जमीन में कुछ गड़बड़ तो नहीं है। फिर वो उसके बाद खड़ा हो जाता है और खड़े होने के बाद एक स्माइल देता है और उससे और फिर कहता है मुझे पता है ये जगह कहाँ है। और ये बात बोलने के बाद में वह धीरे धीरे चल के आगे आने लगता है और आगे आते हुए कहता है यहाँ पर आपके ग्रेट स्पिरिचुअल पावर द्वारा बनाए गए स्पिरिचुअल माइंड को शून्य कर दिया जाता है। गाइस हमको दिखाया जाता है कि अपना वुजिन उसी मॉन्यूमेंट के सामने आके खड़ा हो जाता है और उसको देख रहा होता है और देखते हुए कहता है यहाँ पे ये सारी चीजें जो भी हम देख रहे हैं ये बस एक भ्रम है और कुछ नहीं है। फिर कहता है क्योंकि असली एंट्रेंस यहाँ पर है। और फिर दिखाते हैं ये कहने के साथ ही वो उस एंट्रेंस के सामने आकर चिल्लाते हुए कहता है मैंने यहाँ पे सब कुछ देखा है, मुझे दिखाओ कि असली क्या है। और तभी गाइस हमको दिखाते हैं चैन वुजिन की ये बोलने के साथ ही वहाँ पे उस गेट में से पावर निकलना स्टार्ट हो जाती है और सारी जगह वहाँ पे वाइब्रेट होना स्टार्ट हो जाती है। और दोस्तों जैसे यीलिन चैन ने गेट खोला था बिल्कुल वैसे ही वहाँ पे गेट ओपन हो जाता है और चैन वुजिन धीरे धीरे चल के उसके अंदर जाने लगता है। जब चैन वुजिन अंदर जाता है तो वहाँ का पूरा का पूरा सीन ही बदला हुआ होता है। वहाँ पे पूरा स्पेस टाइप की जगह होती है और साथ ही साथ वहाँ पे बस सीढ़ी ही सीढ़ी होती है और गेट होते हैं। चैन वुजिन अंदर जाने के बाद में पूरी जगह को देख रहा होता है और देखते हुए सोचता है ये बहुत ही ज्यादा मिस्टीरियस जगह है, क्या यहाँ पे केवल हाई लेवल की कॉपीज नहीं है? अगर सिस्टम है तो ये बहुत मेहनत करेगा। और फिर दिखाते हैं ये बोलने के साथ ही चैन वुजिन धीरे धीरे उस सीढ़ी से ऊपर के गेट की तरफ जाना स्टार्ट कर देता है और ऊपर पहुंच के वो जो सामने वाला बड़ा वाला गेट होता है दोस्तों, उस गेट के सामने जाके खड़ा हो जाता है। और फिर हमें दिखाते हैं उस गेट के सामने खड़े होके कहता है इस दरवाजे के पीछे क्या छुपा होगा, मैं सच में इस बारे में जानने के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ। और ये बोलने के साथ ही वो उस गेट को धीरे से धक्का देना स्टार्ट कर देता है और फिर सीन चेंज होता है। चैन वुजिन उस गेट को धक्का देके खोल देता है और कहता है सीनियर मैं चैन वुजिन हूँ, और अंदर की तरफ धीरे धीरे बढ़ रहा होता है। फिर दिखाते हैं कि अंदर आते हुए बहुत ज्यादा खुश होता है और खूब स्माइल करते हुए कहता है मैं तुम्हारे पास आ गया हूँ मेरी बेबी, मेरी जान, मेरी औरत, तुम कहाँ हो, मुझसे दूर क्यों हो अभी तक? और तभी गाइस हमको दिखाते हैं ये लिनचैन का ज़ॉम्बी वाला रूप, क्योंकि उन ऑक्टोपस ने उसके ऊपर कंट्रोल किया होता है और चैन वुजिन के सामने वो खड़ी हुई होती है। तभी चैन वुजिन ये लिनचैन को ऐसे देख के ब्लश करने के साथ एकदम शॉक्ड हो जाता है। वो चिल्ला के कहता है, ये ये लिनचैन तुम्हारे साथ में क्या हुआ है, तुम ऐसे अजीब क्यों लग रही हो मुझे? और दोस्तों हमें दिखाते हैं कि ये लिनचैन के चारों तरफ ऑक्टोपस के टेंटिकल लटक रहे होते हैं, जिसको देखने के बाद में चैन वुजिन शॉक्ड हो जाता है। तभी ये लिनचैन के पास से आवाज आती है, युवा लोग हमेशा लापरवाह और अहंकारी होते हैं। फिर कोई कहता है, खासकर जिस औरत से वे प्यार करते हैं उसके सामने उन्हें अपनी बातों पर शर्म नहीं आती है। और तभी ये कहने के साथ ही ये लिनचैन धीरे धीरे अपना हाथ आगे बढ़ा रही होती है। और दोस्तों अगले सिनेमा में दिखाते हैं ये लिनचैन ने जैसे ही अपने दोनों हाथ आगे ऊपर करे होते हैं, उसके हाथों के अगल बगल से ऑक्टोपस के टेंटिकल निकलना स्टार्ट कर देते हैं। फिर दिखाते हैं हमको वो जो ऑक्टोपस के टेंटिकल होते हैं वो सीधे चैन वुजिन के पास जाते हैं और उसको जकड़ लेते हैं। और चैन वुजिन इस तरह से ये लिनचैन को देख के वो एकदम से शॉक्ड हो जाता है और घबराते हुए कहता है, धत तेरे की, यहाँ पे क्या हो रहा है आखिर, मुझे कोई समझाएगा, मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा है। और फिर हमें दिखाते हैं कि ये लिनचैन के टेंटिकल उसको घसीट रहे होते हैं, लेकिन चैन वुजिन उस तरफ जाने से अपने आप को रोक रहा होता है। तभी सीन चेंज होता है और हमें दिखाते हैं ये लिनचैन के पास से आवाज आती है, क्या आप सब कुछ खोने के लिए तैयार हैं अब? जब देखती है ये लिनचैन कि चैन वुजिन उसके पास नहीं आ रहा है तो वो खुद धीरे धीरे आगे चैन वुजिन की तरफ बढ़ना स्टार्ट कर देती है। चैन वुजिन उसको ऐसे ज़ॉम्बी वाले रूप में देखने के बाद में एकदम घबरा जाता है और घबराते हुए कहता है, क्या ये लिनचैन किस प्रकार के डीमन के वश में हो तुम, मुझे बताओ तुम तुम ऐसी हरकत क्यों कर रही हो? और साथ ही साथ बहुत ज्यादा घबरा रहा होता है दोस्तों। और फिर हमको दिखाते हैं वो जो ऑक्टोपस के टेंटिकल होते हैं चैन वुजिन के सामने आने के बाद में ये लिनचैन के बलून को सामने खोल देते हैं हल्का सा, जो कि गाइस देखने में एक नंबर शेप है। फिर हमें दिखाते हैं ये लिनचैन के ऐसे बलून खुले हुए देखने के बाद में चैन वुजिन तो एकदम दीवाना हो जाता है दोस्तों। उसके नाक से खून निकलने लगता है और वो ब्लश करना स्टार्ट कर देता है और ब्लश करते हुए कहता है, हालांकि मैं इसके साथ कुछ करना चाहता हूँ, पता नहीं किस तरह की डीमन है ये, लेकिन जिस तरह की वो हरकत कर रहे हैं मुझे लगता है कि काफी रोमांटिक डीमन है ये, मजा आ गई देखने के बाद में, एक नंबर। फिर ये बात बोलने के बाद में चैन वुजिन दीवाना तो हो ही चुका है दोस्तों। अब एकदम से बोलता है, अच्छा ठीक है हम सब कुछ भूल जाते हैं, और किस करने के लिए दोस्तों अपने होठों को जोड़ लेता है और पप्पी लेने के लिए तैयार होने के साथ ही वो ये लिनचैन से कहता है, इसके अलावा तुम क्या कर सकती हो, बस आगे बढ़ो और इसे करो, मैं तुम्हारे लिए तैयार हूँ, ठीक है बेबी। <laughs> सच में गाइस एक नंबर का ठरकी लड़का है ये। हेलो गाइस, आई होप कि आपका एपिसोड देखने में बहुत मजा आया होगा। और हाँ, अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख लिया है तो आपसे दिल से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज सब्सक्राइब एंड लाइक जरूर करके जाइएगा। Thank you for watching my video, love you all.